Hey guys, let's cook with Suchita channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको लोबिया की उत्पम की रेसिपी बता रही हूँ। इसे इंग्लिश में ब्लैक आइड पी कहते हैं और काउ पी भी कहते हैं। लोबिया में बहुत तरह के विटामिन्स पाए जाते हैं। इसमें calcium, protein, zinc, vitamin B complex, iron पाए जाते हैं। ये cholesterol कम करने में भी काफ़ी अच्छा होता है और ये ये diabetes पेशेंट के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है
और डाइजेस्टिव सिस्टम इम्प्रूव करता है और ये प्रेग्नेंट वुमेन के लिए भी काफ़ी हेल्दी है।
और लोबिया weight loss में भी बहुत अच्छा होता है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी करिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मैं नए वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आइए देखिए कैसे बनेगा लोबिया के उत्पम की रेसिपी। इसके लिए मैं एक कप लोबिया ली हूँ, इसे मैं एक बोल में डाल रही हूँ। देखिए इस तरह से होते हैं लोबिया। अब मैं एक चौथाई कप उड़द की दाल डाल रही हूँ इसमें। इस तरह से उड़द की दाल है। और आधा कप मैं चावल ली हूँ, आप कोई भी चावल ले सकते हैं। अब मैं एक छोटा चम्मच इसमें मेथी दाना डाल रही हूँ। ये डाइजेशन में काफ़ी अच्छा रहता है क्योंकि उड़द का दाल इसमें पड़ा है। अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। इसे मैं सोक करने के लिए रख दूँगी ओवरनाइट के लिए, अच्छी तरह से धो करके। ओवरनाइट सोक हो चुका है। आइए मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। देखिए हमारा लोबिया डबल हो चुका है फूल करके। ये अच्छी तरह से फूल गया है। मैं तोड़ के दिखा रही हूँ आपको हाथों की मदद से। अब इसका पानी निकाल करके इसे मैं मिक्सर जार में डालकर इसका पेस्ट तैयार कर लूँगी। इसका थिक पेस्ट तैयार करना है, बहुत ज़्यादा पानी एक साथ ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका पेस्ट तैयार करें। अब मैं ढक्कन लगाकर इसका पेस्ट तैयार कर रही हूँ। देखिए पेस्ट तैयार हो चुका है। अब इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ।
बाकी की लोबिया भी मैं पीस ली हूँ इस तरह से। पेस्ट इसमें डाल दे रही हूँ, गाढ़ा कंसिस्टेंसी रहेगा। अब मैं ढक करके इसे छः सात घंटा के लिए रख दे रही हूँ फर्मेंटेट होने के लिए। देखिए बैटर फर्मेंटेट हो चुका है। मैं आपको इसको चला करके दिखाती हूँ बैटर को। देखिए काफ़ी फ्लफ़ी बना है बैटर हमारा। फर्मेंटेट हो चुका है अच्छी तरह से। अभी गर्मी का दिन है, अच्छी तरह से फर्मेंटेट हो जाता है। बहुत सॉफ्ट बना है बैटर हमारा, काफ़ी जालीदार है। अब मैं इसमें नमक डाल दे रही हूँ स्वाद के अनुसार। मैं एक छोटा चम्मच और चौथाई चम्मच डाल रही हूँ। आप स्वाद के अनुसार डालें, सबको डाल के मैं मिक्स कर ले रही हूँ। अब दूसरे बोल में मैं एक छोटा प्याज डाल रही हूँ काट करके बारीक। कद्दूकस करके मैं एक गाजर डाल दे रही हूँ। शिमला मिर्च बारीक काट करके मैं डाल रही हूँ एक छोटा कटोरी। बारीक कटा टमाटर डाल रही हूँ। हरी मिर्च डाल रही हूँ, दो हरी मिर्च ली हूँ मैं। अदरक बारीक काट करके डाली हूँ, एक इंच अदरक है। छः सात करी पत्ता को बारीक काट के मैं डाल रही हूँ। धनिया पत्ता डाल रही हूँ एक कटोरी, छोटी कटोरी है ये। अब मैं आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, हाफ टी स्पून। एक चौथाई चम्मच मैं काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और एक छोटा चम्मच मैं इसमें पाव भाजी मसाला डाल रही हूँ। इन सबको डालकर मैं मिक्स कर दे रही हूँ वेजिटेबल्स को अच्छी तरह से। देखिए अच्छी तरह से वेजिटेबल्स मिक्स हो चुका है। अब एक पैन ली हूँ मैं, फ्राई पैन है नॉन स्टिक का, उसमें ऑयलिंग कर दे रही हूँ ब्रश की मदद से। अब मैं बैटर डाल रही हूँ, एक कलछी बैटर मैं इसमें डाल रही हूँ पैन में। इसे ज़्यादा फैलाना नहीं है, ये मोटा मोटा ही रहेगा, उत्तपम मोटा मोटा ही बनता है।
देखिए इसमें जाली बनने लग गया है। इसका मतलब बैटर अच्छा बना है हमारा। अब मैं ऊपर से सब्जियाँ डाल दे रही हूँ। इसमें खूब सारी हरी सब्ज़ी डाल दें। हरी सब्ज़ी डालने से उत्पम काफ़ी टेस्टी लगता है और हेल्दी भी बनेगा हमारा नाश्ता। और ऊपर से थोड़ा सा ऑयल डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं। अब मैं ढक करके इसे पका रही हूँ दो तीन मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे। फ्लेम स्लो ही रखें, नहीं तो नीचे से जल जाएगा। ऊपर से हल्का मैं सब्ज़ी को दबा दे रही हूँ। अब मैं पलट दी हूँ, देखिए काफ़ी अच्छा ऊपर से भी जाली आ गया है। उत्पम बहुत अच्छा बना है हमारा। आप देख पा रहे होंगे, फर्मेंटेट होने से बैटर काफ़ी अच्छा बनता है उत्पम का। अब मैं इसे पलट दी हूँ। अब मैं निकाल ले रही हूँ इसे प्लेट में। आइए मैं आपको एक और दिखाती हूँ। फिर से तेल लगा दे रही हूँ फ्राई पैन में। एक कलछी मैं बैटर फिर से डाल रही हूँ। जाली आने लग गया है, देखिए ये काफ़ी अच्छा साइन है उत्पम का। अब मैं इसमें सब्जियाँ डाल दे रही हूँ ऊपर से। नीचे से काफ़ी क्रिस्पी बनेगा उत्पम और अंदर से काफ़ी फ्लफ़ी रहेगा, जालीदार बनेगा इस तरह से बैटर रहने से। अब मैं ऑयल डाल दे रही हूँ। मैं वेजिटेबल ऑयल में पका रही हूँ इसे। आप चाहे तो कोकोनट ऑयल या बटर में भी बना सकते हैं या देसी घी में भी बना सकते हैं, काफ़ी टेस्टी लगेगा। अब मैं इसी तरह ढक करके उलट पलट करके इसे सेक ले रही हूँ उत्पम को। हमारा दूसरा उत्पम भी तैयार हो चुका है। फिर से मैं ढक दी हूँ पलट करके, ताकि अंदर से भी अच्छी तरीके से हो जाए। मैं इसे स्लो फ्लेम में ही पका रही हूँ, आप भी इसी तरह करिएगा, हाई फ्लेम पे बिल्कुल मत पकाइएगा।
अब मैं दूसरा उत्पम भी निकाल ली हूँ। इसी तरह मैं बाकी के भी उत्पम तैयार कर लूँगी। मैं इसे नारियल की चटनी के साथ सर्व की हूँ। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर में। ये काफ़ी हेल्दी रेसिपी है। ये बच्चे बड़े सभी के लिए बहुत अच्छी है। ये टिफ़िन में भी आप खा सकते हैं। सुबह नाश्ते में, रात की डिनर में भी आप बना सकते हैं। बहुत हेल्दी ऑप्शन है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई करें अपने घर में और अपने एक्सपीरियंस मुझसे शेयर करें। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी उत्पम की रेसिपी कैसी लगी। आइए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ उत्पम को अंदर से। देखिए, काफ़ी सॉफ्ट बना है। देखिए, काफ़ी जालीदार है। मैं चटनी में लगा के आपको दिखा रही हूँ। आप इस तरह नारियल की चटनी बनाकर खाएं। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thank you.